हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ हम करेंगे जो आपका ये मैगजीन है, जो अभी अक्टूबर का, इसमें लिखा होगा अक्टूबर का, लेकिन इसमें मेनली अगस्त का ही करंट अफेयर होता है। तो पूरे अगस्त महीने का जितना भी करंट अफेयर है, वन लाइनर जो फॉर्म में दिया रहता है इस आपके chronicle magazine में, उसको हम क्वेश्चन आंसर MCQ के फॉर्म में लाए हैं, ठीक है। वो सबको MCQ के फॉर्म में आप करेंगे। इसके बाद जो आपका हंड्रेड क्वेश्चन पीछे दिया रहता है, पूरे जो मैगजीन का एक समरी क्वेश्चन दिया रहता है, वो भी MCQ फॉर्म में ही उसमें दिया रहता है, उसको भी हम करेंगे। तो यहाँ पर लगभग 200 प्लस क्वेश्चन होने वाले हैं। आप इन 200 प्लस क्वेश्चन को कर लीजिए, आपका जब आई दृष्टि आएगा तो वहाँ पर रिवीजन ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हमने पिछला पढ़ाया है मंथली मैगजीन, उसको कर लीजिए। अगर आपको वो घटनासार पढ़ना है तो घटनासार भी पढ़ा है, उसको कर लीजिए। यहाँ पर हम MCQ के फॉर्म में करवाएंगे। आपका जब मंथली मैगजीन वो आएगा, आई दृष्टि जब आएगा पूरा कंपाइल होकर, उसको हम MCQ के फॉर्म में पूरी तरह से करवाने वाले हैं, ठीक है। जो क्योंकि वहाँ पर थ्योरी के पार्ट में दिया रहता है तो MCQ के फॉर्म में नहीं मिलता। तो हर एक लाइन का मैं MCQ बनाऊंगा, आपको वही सॉल्व करना है ताकि आपको पेपर तक पूरी तरह से MCQ के फॉर्म में क्वेश्चन रट जाए, ठीक है। तो चलते हैं, आज हम इसको देख लेते हैं। इन 200 क्वेश्चन को देख लेंगे, आप आई दृष्टि पढ़ेंगे तो वहाँ पर रिवीजन ही होगा, ठीक है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। जो लोग नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। इस चैनल पर सिर्फ आपको मैगजीन ही पढ़ाई जाती है, घटनासार पढ़ाया जाता है, आई दृष्टि पढ़ाया जाता है और आपका chronicle पढ़ाया जाता है। करंट अफेयर और कहीं से कुछ नहीं पढ़ाया जाता, सिर्फ तीन ही चीज मैगजीन आपको पढ़-, पढ़ाया जाता है। अगर आप फॉलो करना चाहते हैं इस चैनल को, इस तीनों मैगजीन को, तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है, 23 अगस्त 2024 को भारत सरकार ने जो बाढ़ प्रभावित त्रिपुरा के लिए राज्य आपदा मोचन कोष से कितनी राशि जारी करने की मंजूरी दी है। अभी देखिए, आप सुर्खियों में था कि बांग्लादेश में बाढ़ आया था। जब बांग्लादेश में बाढ़ आया था तो यहाँ भी बाढ़ आया था। यहाँ पर एक नदी चर्चा में थी। कौन सी नदी थी चर्चा में? गुमटी नदी चर्चा में थी। याद रखिएगा, गुमटी किसकी सहायक नदी है? मेघना की सहायक नदी है जो चर्चा में थी। तो बांग्लादेश वाले कह रहे थे इस बाढ़ के पीछे किसका हाथ है? भारत का हाथ है ना, मतलब कुछ भी होगा सब भारत ही आएगा, ठीक है, उसमें उनके हिसाब से। तो यहाँ पर कितना भारत सरकार ने कितना दिया है? 40 करोड़ रुपए मंजूरी दी दी है। भारत सरकार ने अपनी तरफ से राज्य आपदा मोचन कोष से कितनी राशि जारी की है? 40 करोड़ रुपए, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है, कि 22 अगस्त 2024 को भारत और डेनमार्क के बीच हरित रणनीतिक साझेदारी के तहत किस शहर में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। इन सबको हम थ्योरी के फॉर्म में भी पढ़ा दिए हैं, वहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, भारत ने भा, ये भारत ने डेनमार्क के साथ और एक आपका यूनिवर्सिटी है बीएचयू यूनिवर्सिटी, तीनों ने मिलकर गंगा की एक सहायक नदी है वरुणा, ठीक है, उसी को पुनर्जीवित करने के लिए इस तीनों लोगों ने समझौता किया। मतलब भारत ने समझौता किया, भारत सरकार ने, डेनमार्क ने और बीएचयू यूनिवर्सिटी ने, ठीक है। तो ये तीनों ने समझौता किया है। तो ये कहाँ पर? वाराणसी में, याद रखेंगे वाराणसी में ये प्रयोग स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना की गई है, ठीक है, वरुणा के पुनर्जीवित करने के लिए। वरुणा किसकी सहायक नदी है? गंगा की सहायक नदी है। अब यहाँ पर देखते हैं, समान सॉरी समन व वारंट के लिए डिजिटल रूप से डिजिटल रूप जारी करने के लिए अनुमति देने वाला भारत का पहला राज्य, मतलब जो समन दिया जाता है या वारंट निकाला जाता है उसको डिजिटली निकाल दिया जाएगा, ठीक है, मोबाइल पे आ जाएगा किसको समन मिला है किसको वारंट मिला है। तो ये कौन सा राज्य है? पहला राज्य बन गया है, भारत सर, भारत का पहला राज्य है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। तो ये मध्य प्रदेश है। कौन सा? मध्य प्रदेश है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। इस, इस पूरे 200 क्वेश्चन को देख लीजिए, चाहे 2 के स्पीड में ही बढ़ा के देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर देखने का मतलब है वहाँ जब आप पढ़ेंगे तो यही सब क्वेश्चन वहाँ कंपाइल करके दिया जाता है पिछले 6 7 8 महीने का आई दृष्टि में, ठीक है। 18 अगस्त 2024 को हिमाचल प्रदेश में सरकारी स्कूलों के बच्चों को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो कौन सी योजना शुरू की गई है? मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट देखते हैं, पांचवा नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है? पांचवें नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि 16 से 18 अगस्त 2024 के बीच आयोजित अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का 10वां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो ये 10वां संस्करण पूछ रहे हैं कहाँ पर आयोजित किया गया। तो 10वां संस्करण कहाँ पे आयोजित किया गया? शिमला में आयोजित किया गया। शिमला का एक थिएटर है गियटी थिएटर, वहीं पर यह आयोजित किया गया, ठीक है, कहाँ पर? गियटी थिएटर में। नेक्स्ट देखते हैं हम क्या कह रहा है। नेक्स्ट नेक्स्ट कह रहा है कि 8 अगस्त 2024 को अहमदाबाद में लघु एवं मध्यम उद्यमों के लिए किसका उद्घाटन किया गया? कहाँ पर? अहमदाबाद में। तो किसका उद्घाटन किया गया? Indo American chamber of commerce उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया। बी आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सातवां नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसने ट्राइबो इलेक्ट्रिक, याद रखिएगा किसने ट्राइबो इलेक्ट्रिक नैनो जनरेटर आधारित जूता, ये देखिए ऐसा जूता बनाया गया है किसके द्वारा? ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंदौर के द्वारा, ठीक है। इसके द्वारा एक ऐसा जूता बनाया गया है जिसमें आपका जीपीएस लगा होगा और जिसको चलने पर क्या होगा, उसको चलने पर एनर्जी जनरेट होगी, ठीक है। तो मतलब जो भी इक्विपमेंट रहेंगे वो एनर्जी प्रोवाइड हो जाएगा उससे, ठीक है, अगर जूता आप वो पहने हैं। लेकिन अभी ये जवानों के लिए ही ये वो है, ठीक है, अवेलेबल होगा, क्यों बाद में सभी के लिए अवेलेबल कर दिया जाएगा, ठीक है।
जो जवान लगे, इससे क्या होगा, जैसे जवान बॉर्डर पर लड़ रहे हैं, कहीं फंस गए तो उनके जूते से ट्रैकिंग हो जाएगी वो कहाँ पर फंसे हुए हैं, ठीक है। मतलब वैसे भी उनके पास ट्रैकर, लेकिन ऐसा होता है कभी-कभी वो सब डाउन हो जाता है, ठीक है, लेकिन अगर जूता है तो वो लगभग एनर्जी प्रोवाइड करता रहेगा, ठीक है। तो ये क्या किसके द्वारा विकसित किया गया है, डीआरडीओ को आपूर्ति की गई है, दस जोड़ी डीआरडीओ को आपूर्ति की गई सोल के ऊर्जा संचयन इकाइयों की, ठीक है। तो ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंदौर की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए ऐसा क्वेश्चन कुछ आ जाएगा तो इंदौर याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन क्या कर रहा है, किस राज्य सरकार ने लॉजिस्टिक नीति 2024 को मंजूरी दी है जिसमें 200 से अधिक लॉजिस्टिक पार्क ट्रक टर्मिनल स्थापित करने का प्रस्ताव है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा हो सकता है, दो ही हो सकते हैं, गुजरात हो सकता है या महाराष्ट्र हो सकता है, क्योंकि लॉजिस्टिक से रिलेटेड सबसे ज़्यादा काम यहीं पर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा है, महाराष्ट्र है, याद रखेंगे महाराष्ट्र। अब देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर क्या कह रहा है कि किस राज्य ने गुरु घासीदास तिमोर पिंगला बाघ अभ्यारण्य, अब देखिए यहाँ लिखा गया गुरु घासीदास तिमोर पिंगला बाघ अभ्यारण्य को अधिसूचित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। ये बताइए किसने दिया है, तो ये किया है छत्तीसगढ़ में। सिर्फ आप इतना याद रखिएगा गुरु घासीदास तिमोर पिंगला बाघ अभ्यारण्य कहाँ पे है, कहाँ पे है, ये छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं दसवें नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है 6 अगस्त 2024 को महाराष्ट्र सरकार ने किस नदी जोड़ो परियोजना को मंजूरी दी है। तो किस नदी जोड़ो परियोजना को महाराष्ट्र सरकार ने मंजूरी दी है, तो ये बेनगंगा और नलगंगा को मंजूरी दी है। जैसे हमारे यहाँ मध्य प्रदेश और हमारे के बीच में कौन सी दो नदी जोड़ी है, केन बेतवा नदी को जोड़ेंगे, ठीक है। ऐसे यहाँ पर क्या कौन सी नदी जोड़ेंगे, यहाँ पर बेनगंगा और नलगंगा, ठीक है, जोड़ेंगे, ठीक है। ये सबको हम थ्योरी के फॉर्म में करवाए हैं, जाके आप प्लेलिस्ट बना है सबका वहाँ पर देख सकते हैं। देश का पहला चावल एटीएम किस राज्य में 7 अगस्त 2024 को परीक्षण किया गया? देश का पहला एटीएम, चावल एटीएम, ठीक है, तो ये उड़ीसा में। आप वहाँ पर क्या है, जैसे पैसा निकालने जाते हैं वैसे आप चावल भी निकालने जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर किस राज्य विधानसभा ने 30 जुलाई 2024 को विधि विरुद्ध धर्म परिवर्तन प्रतिषेध, मतलब धर्म परिवर्तन के विरुद्ध जो ये विधेयक था उसमें संशोधन किया गया। अभी हमारे उत्तर प्रदेश में ही संशोधन किया गया, इसको थोड़ा सा और कड़ा बना दिया गया है, ठीक है, जो धर्म परिवर्तन ये संशोधन विधेयक है, ठीक है। तो ये उत्तर प्रदेश है, ठीक है, उत्तर प्रदेश ही, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर 30 जुलाई 2024 को किस राज्य सरकार ने सभी स्कूलों में राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया है? अब कौन सा राज्य सरकार है जो राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया है? हिमाचल प्रदेश है। कौन सा? हिमाचल प्रदेश, याद रखेंगे, ठीक है। ऐसे देख लीजिए यहाँ पर चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है सत्ताईस अगस्त 2024 को किसे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? एनएसजी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? बी श्रीनिवासन को नियुक्त किया गया है, याद रखेंगे बी श्रीनिवासन को। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि पंद्रह सत्ताईस अगस्त 2024 को कृषि और किसान कल्याण विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार इस वर्ष खरीफ फसलों की बुआई कितने लाख हेक्टेयर में की गई है? तो इस वर्ष खरीफ फसलों की बुआई कितने लाख हेक्टेयर में, अभी जो आपका खरीफ फसल बोई नहीं गई है, अभी क्या होगा जब अक्टूबर आएगा, दिवाली का मौसम आएगा, उसमें धान की कटाई होगी, ठीक है। तो मतलब जो अभी धान बैठाया गया है, तो मतलब मैं मेनली धान की बात कर रहा हूँ, जो जो एक मेजर फसल है खरीफ फसलों की, ठीक है। तो उसमें सरकार ने ये दिखाया बताया है कि किस, कृषि और किसान कल्याण विभाग ने कि हमारे यहाँ एक हज़ार पैंसठ लाख हेक्टेयर, ठीक है, एक हज़ार पैंसठ लाख हेक्टेयर खरीफ की बुआई हुई है। थोड़ा सा बारिश वारिश सही से होता रहेगा तो अच्छा पैदावार हो जाएगा भारत में, ठीक है, ठीक है। तो ये सब आपका सी वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या क्वेश्चन कह रहा है। कह रहा है कि 27 अगस्त 2024 को वस्त्र मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय तकनीक वस्त्र mission national technical textile mission के तहत आठवीं अधिकार प्राप्त कार्यक्रम समिति ईपीसी की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये ईपीसी की बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? तो याद रखेंगे ये नई दिल्ली में आयोजित की गई। कहाँ पर? नई दिल्ली में आयोजित की गई। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर करा सत्ताईस अगस्त 2024 को केंद्रीय सूचना प्रसार तथा संसदीय कार्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन मुर्गन ने भारतीय जनसंचार संस्थान में इंक्यूबेटर सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया? तो ये भी नई दिल्ली में ही किया है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, हाल ही में पंजाब के रोपड़ जिले में के निवासी पाँच वर्षीय तेगबीर सिंह ने किस चोटी पर चढ़कर एशिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बनने का रिकॉर्ड बनाया है? ठीक है, तो कौन सी चोटी पर उन्होंने चढ़ा है? माउंट किलिमंजारो पर चढ़ा है। कहाँ पर? माउंट किलिमंजारो पर चढ़ा। कौन चढ़े हैं? तेगबीर सिंह, पाँच वर्षीय जिले के निवासी। कितने वर्ष के हैं? पाँच वर्ष के। सोचिए पाँच वर्ष के हैं और कहाँ पर चढ़ गए हैं? ये चढ़ गए हैं माउंट किलिमंजारो पर, ठीक है। तो ये भी अपने आप में काफ़ी चौंकाने वाला है, ठीक है। अब देखिए, वन छब्बीस अगस्त 2024 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले बनाने की घोषणा की है? तो कितने नए जिले बनाने की घोषणा की है? तो पाँच नए जिले बनाने की घोषणा की है, ठीक है, याद रखेंगे। अब यहाँ पर बीस नंबर का क्वेश्चन देखेंगे। 24 अगस्त 2024 को देश में के नक्सल प्रभावित राज्यों को अंतर्राज्यीय समन्वय समिति inter state coordination committee of state की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये कहाँ पर आयोजित की गई? अब देखिए, अगर आपको ऐसे टाइप का क्वेश्चन मिले तो आप यहाँ देखिए देश के नक्सल प्रभावित राज्यों, अब जब नक्सल प्रभावित राज्य है तो वहाँ पर बिहार मतलब हर जगह थोड़ा थोड़ा नक्सल होता है, या बिहार या उत्तर प्रदेश थोड़ी होगा, वो होगा आपका यही छत्तीसगढ़ होगा या झारखंड होगा, तो यह इसी सब एरिया में, उड़ीसा होगा, यहाँ सब एरिया में ज़्यादा नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, ठीक है। तो याद रखेंगे रायपुर छत्तीसगढ़, ठीक है। ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश में भी नहीं, थोड़ा हर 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 जगह नक्सल प्रभावित क्षेत्र होते हैं, ठीक है। कहीं ज़्यादा होता है, कहीं पे कम होता है। तो हमारे यहाँ नाम मात्र के, चाहे उत्तर प्रदेश बिहार की बात करें तो नाम मात्र के नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं, ठीक है। अब देखिए बी वाला इसका आंसर हो गया। अब देखिए इक्कीस नंबर का, इक्कीस नंबर का चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की तीन प्रमुख योजनाओं का विलय की, की योजना की, की योजना में किया, किस योजना में किया, तो विज्ञान धारा में किया है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर बाईस देखते हैं, चौबीस अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सरकारी कर्मचारियों के लिए सेवानिवृत्ति से पहले अंतिम कितने महीनों के औसत मूल वेतन का 50% पेंशन के रूप में सुनिश्चित करने की मंजूरी दी है, ठीक है। तो अंतिम 12 महीनों का, अंतिम जो 12 महीने होगा उसके वेतन को 50% जिसका उसका होगा, उसमें क्या होगा, उसके पेंशन के रूप में दिया जाएगा, ठीक है, याद रखें। नेक्स्ट देखते हैं तेईस नंबर का देखते हैं। तेईस नंबर क्या कह रहा है, बाईस से चौबीस अगस्त 2024 के मध्य दसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई एक्सपो और शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये आयोजन कहाँ पर किया गया, कौन सा दसवां अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई एक्सपो, तो ये कहाँ पर, नई दिल्ली में किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं चौबीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तेईस अगस्त 2024 को स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने एमबीबीएस डॉक्टरों के पंजीकरण के लिए राष्ट्रीय चिकित्सा रजिस्टर पोर्टल का लोकार्पण कहाँ किया है? जैसे एमबीबीएस जो डॉक्टर होते हैं उनके पंजीकरण रजिस्ट्रेशन के लिए उनके, ठीक है, तो ये कहाँ पर किया है, तो नई दिल्ली में ही किया है, ठीक है। स्वास्थ्य मंत्री कौन है, जेपी नड्डा, ये भी याद रखेंगे। यहाँ पर देखा तेईस अगस्त 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने पहले राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के अवसर पर कौन सी पत्रिका जारी की है, ठीक है, तो कौन सी पत्रिका जारी की है, सपनों की उड़ान, याद रखिएगा सपनों की उड़ान नामक पत्रिका जारी की है। नेक्स्ट देखिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेईस अगस्त 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कब तक भविष्य के अंतरिक्ष मिशनों को मलबा मुक्त बनाने हेतु इसरो के लक्ष्य की सराहना की है? मतलब राष्ट्रपति ने कहा है कि भविष्य में ये मिशन कब होगा, मलबा मुक्त बन जाएगा जो अपना अंतरिक्ष है, तो ये कब, 2030 तक। तो अब ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, इसरो का लक्ष्य कौन सा है, कब तक है कि 2000 मतलब जो मलबा है वो क्या हुआ, मलबा मुक्त बन जाए, मतलब जो अंतरिक्ष है वो मलबा मुक्त बन जाए। तो वो कौन सा, 2030 तक याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, 21 अगस्त 2024 को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने उन्नीसवें सी आई आई भारत अफ्रीका व्यापार सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? तो कहाँ किया सी आई भारत अमेरिका व्यापार सम्मेलन का आयोजन? तो ये नई दिल्ली में, ठीक है, याद रखिएगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखते हैं 28 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, 20 अगस्त 2024 को भारत ने किस देश के साथ श्रम आयुर्वेद डिजिटल प्रौद्योगिकी के साथ अन्य समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो किस देश के साथ, ये याद रखिएगा मलेशिया के साथ समझौते पर। कहाँ पर? श्रम के फील्ड में, आयुर्वेद के फील्ड में, डिजिटल के प्रौद्योगिकी के फील्ड में और अन्य क्षेत्रों में समझौता किसी के साथ किया है? मलेशिया के साथ किया है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर क्या कर रहा है, 19 अगस्त 2024 को प्रथम नीति निर्माता फोरम का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो प्रथम नीति निर्माता फोरम का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया, ठीक है, याद रखेंगे नई दिल्ली में। अब देखिए 30 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, का देश भर का पहला अंतर्राष्ट्रीय पहला राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया गया? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो याद ही रखिएगा क्योंकि पहला मनाया गया है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। 23 अगस्त, जिस दिन चंद्रयान लैंड हुआ था उसी दिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक है, तो 23 अगस्त 2024 को मनाया जाता है, ठीक है, चंद्रयान थ्री के सफलता पर, ठीक है। 22 अगस्त 2024 को पीएम गतिशक्ति पहल के तहत नेटवर्क प्लानिंग समूह की सत्तरवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई की गई? तो ये कहाँ आयोजित की गई है? तो ये कहाँ आयोजित की गई? नई दिल्ली में आयोजित की गई। नेक्स्ट देखते हैं 32 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 22 अगस्त 2024 को पहला विज्ञान रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? पहला विज्ञान क्या है? पहला विज्ञान रत्न पुरस्कार, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो पहला विज्ञान रत्न पुरस्कार गोविंद राजन पद्मनाभन को, ठीक है, ये ये गोविंद राजन पद्मनाभन को प्रदान किया गया, पहला है तो इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे कह रहा है 22 अगस्त 2024 को भारी उद्योग मंत्री एच डी कुमारस्वामी ने किस विषय पर जोर दिया? ठीक है, तो किस विषय पर उन्होंने जोर दिया? ईवी इकोसिस्टम के विस्तार पर जोर दिया। किस पर? ईवी इकोसिस्टम के विस्तार पर आगे बढ़ाने पर जोर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं चौंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 22 अगस्त 2024 को फसल उत्पादन आंकड़ों के में सुधार पर चर्चा के लिए राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में आयोजित किया गया। कहाँ पर? नई दिल्ली में आयोजित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सब कुछ नई दिल्ली में ही हो रहा है। 22 अगस्त 2024 को create in India challenge season one का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो ये कहाँ पर किया गया? तो ये कहाँ पर? नई दिल्ली में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, 22 अगस्त 2024 को किस कार्यक्रम का उद्घाटन केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया? पहले ये याद रखिएगा कि केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान हैं, पूर्व मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के, ठीक है। और उन्होंने किसका उद्घाटन, किस कार्यक्रम का उद्घाटन किया? तो किस कार्यक्रम का उद्घाटन किया उन्होंने? संगठन स्वास्थ्य समृद्धि का उद्घाटन किया, ठीक है। राष्ट्रीय कॉन्क्लेव संगठन स्वास्थ्य समृद्धि का उद्घाटन किया। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। 19 अगस्त 2024 को सभी सेना कमांडरों को और वरिष्ठ अधिकारियों की उच्च स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो कहाँ पर आयोजित की गई? तो ये कहाँ पर आयोजित की गई? नई दिल्ली में ये भी आयोजित की गई, ठीक है। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। 18 अगस्त 2024 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तटरक्षक बल के नए समुद्री बचाव समन्वय केंद्र एमआरसीसी का उद्घाटन कहाँ किया? तो एमआरसीसी का उद्घाटन कहाँ किया? ये चेन्नई में किया, ठीक है, चेन्नई में किया। आंसर भी दिया है आपका, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर 18 अगस्त 2024 को किस पूर्व भारतीय सेना के प्रमुख का चेन्नई में तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो क्या किसका? जनरल सुंदरराजन पद्मनाभन का निधन हो गया, ठीक है, याद रखेंगे, बी वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए 18 अगस्त 2024 को भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक राकेश पाल का कहाँ पर निधन हो गया? भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक राकेश पाल का, ठीक है। तो निधन से इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन आ जाता है, कहाँ पर? चेन्नई में निधन हो गया, याद रखेंगे कहाँ पर? चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि 18 अगस्त 2024 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अहमदाबाद में नागरिकता संशोधन अधिनियम सीए के तहत कितने शरणार्थियों को नागरिकता प्रमाण पत्र प्रदान किए? तो कितने नागरिकों को, कितने शरणार्थियों को नागरिकता प्रमाण पत्र प्रदान किया गया किसके द्वारा? अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। तो कितने? तो 188 शरणार्थियों को। कितना? 188 शरणार्थियों को। अब देखिए बयालीस नंबर का क्वेश्चन क्या है। 14 अगस्त 2024 को कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने किस, किसे अगले केंद्रीय गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया? किसे अगले? तो गोविंद मोहन को। देखिए यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा थोड़ा सा टफ क्वेश्चन होगा, ठीक है। अब वो क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आता जो एकदम सिंपल क्वेश्चन होता है, ये कहाँ हुआ, ये कहाँ हुआ, ये कौन सा दिवस है, ये सब क्वेश्चन बहुत कम रेयर केस में आता है, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा लेवल बढ़ाना पड़ेगा अगर आपको करंट में अच्छा करना है, ठीक है, जिसके लिए आपको आई दृष्टि, क्रोनिकल, घटनासार, इस सब मैगजीन को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। ये सब मैगजीन को फॉलो करते रहिए। आपका अगर पच्चीस क्वेश्चन आ रहा है करंट में तो 20 प्लस क्वेश्चन आपको कन्फर्म सही हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है। सभी क्वेश्चन आई दृष्टि, घटनासार से, क्रोनिकल से ही आते हैं, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पर 16 अगस्त 2024 को सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा घोषित 2022 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में ऋषभ शेट्टी ने किस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? तो बताइए किस फिल्म के लिए? तो ऋषभ शेट्टी ने किस फिल्म के लिए जीता? कांतारा के लिए। कांतारा के लिए कान, ये देखिए हमने बताया भी था, एक वीडियो छोटा सा आया था उसमें फिल्म पुरस्कारों के बारे में। 9 से 15 अगस्त 2024 के मध्य आयोजित हर घर तिरंगा अभियान का कौन सा संस्करण था? तो ये हर घर तिरंगा फहराया जा रहा है, तो ये कौन सा संस्करण था? तो ये था तीसरा संस्करण, ये भी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कब से कब फहराया गया था? 9 से 15 अगस्त 2024 के मध्य हर घर तिरंगा अभियान, ठीक है, ये तीसरा संस्करण था। नेक्स्ट देखते हैं 45 नंबर का देखते हैं क्या करा। 9 अगस्त 2024 को किस विषय के साथ विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया? तो बताइए विश्व आदिवासी दिवस किस विषय के साथ मनाया गया? तो किसके विषय के साथ? स्वैच्छिक अलगाव और प्रारंभिक संपर्क में आदिवासी लोगों के अधिकारों की रक्षा के लिए, बी वाला आंसर सही हो जाएगा। 46 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है कि 8 अगस्त 2024 को पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री और वरिष्ठ सीपीआई नेता का कोलकाता में निधन हो गया। किन का निधन हो गया? तो वो बुद्धदेव भट्टाचार्य का, याद रखेंगे बुद्धदेव भट्टाचार्य का निधन हो गया, सीपीआई नेता थे, कोलकाता में इनका निधन हो गया, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या है, हाल ही में भारतीय सेना ने लद्दाख क्षेत्र में कौन सा सैन्य अभ्यास किया? तो लद्दाख क्षेत्र में कौन सा सैन्य अभ्यास किया? यह पर्वत प्रहार किया। किसने? भारतीय सेना ने लद्दाख क्षेत्र में पर्वत प्रहार किया, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन, 8 अगस्त 2024 को बोइंग के अध्यक्ष सीईओ के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? तो बोइंग के अध्यक्ष और सीईओ के रूप में रॉबर्ट केली, याद रखेंगे रॉबर्ट केली ने पदभार ग्रहण किया, ठीक है। 49 का क्वेश्चन नंबर देखते हैं, 5 से 7 अगस्त 2024 को गति शक्ति विश्वविद्यालय ने किसके सहयोग से विमानन क्षेत्र में के लिए पहला कार्यकारी अधिकारी प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया? तो ये एयरबस ने आयोजित किया है, ठीक, किसने? एयरबस ने। 50 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 5 अगस्त 2024 को राष्ट्रीय महिला आयोग ने किसके सहयोग से डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किया? तो किसके सहयोग से राष्ट्रीय डिजिटल केंद्र का उद्घाटन? साइबर पीस फाउंडेशन के, ठीक है, याद रखिएगा साइबर पीस फाउंडेशन। नेक्स्ट देखते हैं 51 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 6 अगस्त 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर से सम्मानित किया गया? ठीक है, किसको किसको सम्मानित किया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर, याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर, ठीक है, किस देश का है ये? फिजी का है। किसका है? फिजी का है, याद रखिएगा companion of the order. Next देखते हैं 52 नंबर का क्या क्वेश्चन कर रहा है कि 6 अगस्त 2024 को किस राज्य के सुलूर एयरबस पर तरंग शक्ति 2024 सुलूर एयरबेस पर तरंग शक्ति 2024 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अभ्यास शुरू किया गया। कहाँ पर ये किया गया? ये तमिलनाडु में। तो याद रखिएगा सुलूर एयरबस कहाँ पर? तमिलनाडु में। तरंग शक्ति 2024 कहाँ पर? तमिलनाडु में आयोजित किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कि तरंग शक्ति का आयोजन कहाँ किया गया, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अभ्यास। ठीक है, क्या है ये? अंतर्राष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, ये तमिलनाडु में किया गया। देखिए तिरपन नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा है कि 5 अगस्त 2024 को किस मंत्रालय ने जीवित मानव अंगों के परिवहन के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं? तो बताइए किस ने? तो ये स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने, याद रखेंगे स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने ये निर्देश जारी किए हैं। चौवन नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, पाँच तीन अगस्त 2024 को जनपथ स्थित हथकरघा हाट में सौवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के उपलक्ष्य में किस प्रदर्शनी की शुरुआत की गई? तो ये किस प्रदर्शनी की शुरुआत की गई? तो विरासत नाम से प्रदर्शनी की शुरुआत की गई। जनपथ स्थित हथकरघा हाट में सौवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप उपलक्ष्य में किस प्रदर्शनी की शुरुआत की गई? ये विरासत प्रदर्शनी की शुरुआत की गई। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या क्वेश्चन कर रहा है। यहाँ पे कह रहा है कि 4 अगस्त 2024 को केंद्रीय गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने तीन नए आपराधिक कानूनों के लिए ई साक्ष्य, कौन सा, न्याय सेतु, न्याय सुरती और ई समन ऐप कहाँ पर लॉन्च किए गए हैं? तो बताइए ये कहाँ पर लॉन्च किए गए? ई साक्ष्य, न्याय सेतु, न्याय सुरती और ई समन ऐप, तो ये चंडीगढ़ में लॉन्च किए गए हैं। कहाँ पर? चंडीगढ़ में लॉन्च किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा करा छप्पन नंबर क्वेश्चन करा कि 6 से 8 अगस्त 2024 के मध्य भारत द्वारा किस शहर में प्रथम बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो किस शहर में प्रथम बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर किया गया? तो ये नई दिल्ली में ये भी किया गया। ठीक है, नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखते हैं सत्तावन नंबर का क्वेश्चन कर, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कालीकट ने हाल ही में किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इस ये किसने, मतलब ये भी पूछ सकता है, निहालिका वेब पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो निहालिका वेब पोर्टल किसने लॉन्च किया है? ये राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कालीकट ने लॉन्च किया है, याद रखेंगे ये। नेक्स्ट देखते हैं 58 नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है कि 58 नंबर का क्वेश्चन कर रहा है कि 3 अगस्त 2024 को किस प्रसिद्ध नृत्यांगना का निधन हो गया? किस प्रसिद्ध नृत्यांगना, बहुत इंपॉर्टेंट है, किसका? तो यामिनी कृष्णमूर्ति। यामिनी कृष्णमूर्ति बहुत प्रसिद्ध नृत्यांगना थी, इनका नित्य निधन हो गया। ठीक है, ती कब हुआ? 3 अगस्त दो, ये भी याद रखिएगा डेट भी, क्योंकि आरओ में इस बार डेट निधन से पूछ लिया गया था। ठीक है, तो 3 अगस्त 2024 याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में अयोध्या के रामलला की मूर्ति को प्रदर्शित करने वाले एक विशेष स्मारक टिकट सेट का अनावरण किया? ठीक है, तो ये कहाँ पर किया?
तो ये लाओस में किया। कहाँ पर? लाओस में किया, याद रखें कहाँ पर? लाओस में। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर कह रहा है कि 30 जुलाई 2024 को परमाणु ऊर्जा विनियामक बोर्ड ने किस स्थान पर भारत के पहले स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर को स्थापित करने की अनुमति दी? तो किए ये कलपक्कम ने। ये किसने? कलपक्कम ने। नेक्स्ट देखते हैं, इकसठ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि 28 जुलाई 2024 को विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो किस देश में जयशंकर ने प्रसाद ने महात्मा गांधी प्रतिमा का अनावरण प्रतिमा का अनावरण किया? ये जापान में। कहाँ पर? जापान में। नेक्स्ट देखते हैं, प्लीज़ अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो लाइक होगा, सब्सक्राइब होगा, प्लीज़ कर दीजिएगा। आपको इस चैनल पर R O R O, U P P C S, B P S C, I S जितने भी कोर्स होते हैं उनके वीडियो प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। चलते हैं 23 अगस्त 2024 को भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने अनिल अंबानी और अन्य व्यक्तियों को कितने वर्ष के प्रतिभूति बाजार तक पहुंचने से प्रतिबंधित किया है? ठीक है, तो कितने वर्ष? तो ये 5 वर्ष, ठीक है, याद रख 5 वर्ष। नेक्स्ट देखते हैं, 63 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि 16 अगस्त 2024 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश का विदेशी मुद्रा भंडार 4.8 अरब से घटकर कितना रह गया? तो ये कितना रह गया? तो कितना रह गया? 670.12 अरब डॉलर रह गया। कितना? 670.12 अरब डॉलर रह गया, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं 64 का, 5 अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कृषि आय बढ़ाने के लिए अगले 5 वर्षों में 100 निर्यातोन्मुख बागवानी क्लस्टर स्थापित करने के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा की है? तो कितने करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा की है? तो ये 18,000 करोड़ रुपए, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या अगले 5 वर्षों में 100 निर्यातोन्मुख बागवानी क्लस्टर स्थापित करने के लिए 18,000 करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है। देखिए अब यहाँ पर क्या करें, 6 अगस्त 2024 को कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दी? तो किसकी नियुक्ति की मंजूरी दी? तो चिल्ला चल्ला श्रीनिवास शेट्टी, ठीक है, चल्ला श्रीनिवास सुलू शेट्टी को मंजूरी दी थी, याद रखेंगे। 66 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 26 अगस्त 2024 को भारत और सिंगापुर के मंत्रियों की दूसरी गोलमेज बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये कहाँ पर आयोजित की गई? सिंगापुर में। बहुत बार मैंने पढ़ा दिया है, भारत और सिंगापुर के मंत्रियों के बीच दूसरी गोलमेज बैठक सिंगापुर में आयोजित की गई।
नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस संस्था ने मंकी पॉक्स की घातक महामारी को रोकने के लिए विश्व भर में छः महीने का कार्यनीतिक बचाव योजना शुरू किया है? तो किस संगठन ने किया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ही कर सकता है, ठीक है, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किया है ऐसा काम, ठीक है। अब देखिए अड़सठ नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 26 अगस्त 2024 को किस देश की मौसम एजेंसियों ने टाइफून सानसान को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है? तो सानसान क्या है, ये ये कौन सा है, जापान में देश है, ठीक है, याद रखिएगा जापान देश में टाइफून सानसान आया था, ठीक है। अब देखिए 69 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, 25 अगस्त 2024 को लेबनान के किस पूर्व प्रधानमंत्री का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो लेबनान में, ठीक है, लेबनान अभी सुर्खियों में भी है, तो ये सलीम होस, ठीक है, तो याद रखिएगा सलीम होस। नेक्स्ट देखते हैं सत्तर नंबर का क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 से 22 अगस्त 2024 के मध्य किस देश की आधिकारिक यात्रा की? तो किस देश की आधिकारिक यात्रा की? तो ये पोलैंड की आधिकारिक यात्रा की। किसकी? पोलैंड की। इकहत्तर नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि 23 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन यात्रा के दौरान भारत और यूक्रेन के कुल मध्य कुल कितने महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो कितने? चार महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो प्रधानमंत्री मोदी मोदी ने पहले पोलैंड गए थे, इसके बाद कहाँ गए थे? यूक्रेन गए थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं 23 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन की यात्रा के दौरान यूक्रेन की सरकार से कौन से चार कंपैक्ट पोर्टेबल मेडिकल यूनिट भेंट किए? तो याद रखिएगा भीष्म क्यूब्स, ठीक है, याद रखिएगा भीष्म क्यूब से, ये क्यूब से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, बीस अगस्त 2024 को भारत और किस देश के बीच नई दिल्ली में टू प्लस टू मंत्रिवर्षीय वार्ता आयोजित की गई? तो भारत और किस देश के बीच तो टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता आयोजित की गई जापान के मध्य, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सेवेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन क्या करा है, अट्ठारह अगस्त 2024 को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्धि प्राप्त किस फ्रांसीसी अभिनेता का अट्ठासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? ठीक है, तो किसका निधन हो गया? तो एलन डेलन को, ठीक है, एलन डेलन को का निधन हो गया। 16 अगस्त 2024 को थाईलैंड की संसद ने किसे नया प्रधानमंत्री चुना? ठीक है, बहुत युवा प्रधानमंत्री हैं ये, ठीक है, थाईलैंड की सरकार में, तो पैत्रोंग तार्ण सिनावात्रा, ठीक है, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पैत्रा पैतोंग तार्ण सिनावात्रा को। नेक्स्ट देखते हैं ग्यारह अगस्त 2024 को किस देश के राष्ट्रपति पॉल कागमे ने चौथे कार्यकाल के लिए शपथ ली? तो किस के? पॉल कागमे, तो ये रवांडा के हैं, ठीक है, याद रखेंगे रवांडा। नेक्स्ट देखते हैं, ये कह रहा कि पाँच अगस्त 2024 भारत सरकार ने किस देश के नागरिकों के लिए आगमन पर वीज़ा की घोषणा की? ठीक है, तो ये बताइए किस देश के नागरिकों के लिए आगमन पर वीज़ा की घोषणा की? ठीक है, तो ये किसके लिए? जापान, दक्षिण कोरिया, संयुक्त अरब अमीरात। जापान, दक्षिण कोरिया और संयुक्त अरब अमीरात, ये वाला आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, वीज़ा ऑन अराइवल जिसको आप बोलते हैं, ठीक है, उसी को वीज़ा ऑन अराइवल को बोला जाता है, देश के नागरिक आगमन पर वीज़ा। ठीक है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर क्रेटर का नाम किस देश की पहली महिला माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पासांग लहामू शेरपा के नाम पर रखा गया है? ठीक है, किसका? पासांग लहामू शेरपा के नाम पर लहामू रखा गया है, तो वो किस देश की हैं? तो ये नेपाल की हैं। ठीक है, पाँच अगस्त 2024 को किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया? तो ये बांग्लादेश को सबको पता होगा, शेख हसीना ने। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि 30 जुलाई 2024 को किस देश के सुधारवादी मसूद पेजेशिकियान ने नौवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो बताइए नौवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? अस्सी नंबर क्वेश्चन। ठीक है, तो पेजेशिकियान ने ईरान के, ठीक है, ईरान के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। याद रखिए इनका नाम पेजेशिकियान, तीस जुलाई 2024 को पेजेशिकियान ने नौवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली, ईरान। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है कि 28 जुलाई 2024 को भारत और किस देश के बीच निवेश पर उच्च स्तरीय टास्क फोर्स बैठक हुई? निवेश और उच्च स्तरीय टास्क फोर्स पर सऊदी अरब के बीच में हुई थी। ठीक है, सऊदी अरब के बीच में। नेक्स्ट देखते हैं, 28 जुलाई 2024 को निकोलस मादुरो किस देश के राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल की? निकोलस मादुरो, ये भी इंपॉर्टेंट है, निकोलस मादुरो। ठीक है, तो सभी हर बार आपके पीसीएस पेपर में पूछ लिया जाता है एक जो अपॉइंटमेंट होता है उसके बारे में, तो सभी का अपॉइंटमेंट याद रखिएगा। किसी दिन मैं सिर्फ अपॉइंटमेंट का ही वीडियो बना दूंगा, ठीक है, हैंड रिटन नोट्स में, ठीक है, अगर आप कहेंगे तो। ठीक है, वेनेजुला, तो आप कमेंट में कर दीजिएगा अगर बनाना होगा, वो मैं उसी का वेट कर रहा हूँ आई दृष्टि का। आई दृष्टि आएगा तो किसी का जैसे आपका वो होगा, किसी का नियुक्ति होगा, निधन होगा, ठीक है, या कोई व्यक्ति सुर्खियों में ज़्यादा होगा, तो वो सबका वीडियो बन जाएगा। ठीक है, आपके वो हैंड रिटन नोट्स में ही प्रोवाइड कर दूंगा। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2024 कब मनाया गया? तो ये कब मनाया जाता है? तो उनतीस जुलाई 2024 को मनाया जाता है। ठीक है, उनतीस जुलाई को हमेशा मनाया जाता है।
ठीक है, उनतीस जुलाई को, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या क्वेश्चन करा। सत्ताईस अगस्त 2024 को स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस कंपनी को एमपॉक्स का पता लगाने के लिए आरटीपीसीआर परीक्षण किट के निर्माण को मंजूरी दी है? तो ये क्या सीमेंट हेल्थीनियर्स, ठीक है, सीमेंट हेल्थीनियर्स, याद रखिएगा, ये आपका बी वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये साइंस एंड टेक के क्वेश्चन होंगे, यहाँ पर दस बारह क्वेश्चन साइंस एंड टेक के दिए गए हैं, ठीक है। हाल ही में भारतीय चिकित्सा वैज्ञानिकों ने एक पोर्टेबल स्मार्टफोन आधारित फ्लोरेंस टर्न ऑन सेंसर प्रणाली विकसित की, जो किस बीमारी की रोकथाम में सहायता प्रदान कर सकती है? तो ये किस बीमारी के रोकथाम में सहायता प्रदान कर सकती है? पार्किंसन रोग में, ठीक है, किस पे? पार्किंसन रोग में। अब देखिए छियासी नंबर क्वेश्चन क्या है, सत्ताईस अगस्त 2024 को भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने कौन सा एक नया सिंगल स्ट्रेन ओरल हैजा वैक्सीन लॉन्च किया है? तो किस कौन सा एक, ठीक है, तो हिलकोल बहुत इंपॉर्टेंट है ये। हैजा वैक्सीन कौन सा है? सिंगल स्ट्रेन ओरल हैजा वैक्सीन, तो हिलकोल बी बी वी वन एक सौ इकतीस, ठीक है, बी बी भी एक सौ इकतीस है, ठीक है, बी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सत्तासी नंबर क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने भारतीय नौसेना में शामिल किए जा रहे multi mission M H sixty R Sea Hawk helicopter के लिए पनडुब्बी रोधी युद्धक प्रणाली सोनोबोयस और संबंधित उपकरणों की बिक्री को मंजूरी दी, ठीक है, तो ये याद रखेंगे अमेरिका, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगस्त 2024 में नोकिया के आर्टेमिस थर्ड मिस, चंद्र मिशन के लिए उपयोग किए जाने वाले अगली पीढ़ी के स्पेस सूट में उन्नत four G L T I E संचार क्षमताओं को एकीकृत करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो किसके साथ साझेदारी की है? तो एक्सिओम स्पेस अमेरिका, ठीक है, किसके साथ? एक्सिओम स्पेस अमेरिका के साथ साझेदारी की है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं, नवासी का रहा कि अब देखिए यहाँ पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित क्वेश्चन होंगे, ठीक है। 11 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कृषि और बागवानी फसलों की फसलों की 109 उ-, उ-, उपज देने वाली जलवायु अनुकूल और जैव सशक्ति बीज किस्में जारी की है। तो ये कहाँ पर जारी की गई है? तो 109 याद रखिएगा, ये बजट में भी आया था बात, ठीक है, कि कितने उ-, मतलब उच्च उपज वाली किस्में जारी की जाएंगी, तो 109, ठीक है। तो ये नई दिल्ली में किया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बजट में भी बताया गया था, ठीक है, आपकी जो रिसेंट बजट आया था, ठीक है, इलेक्शन के बाद वाला बजट। अब देखिए केंद्र सरकार ने केरल, केरल के किस पक्षी अभ्यारण्य को मयूर अभ्यारण्य घोषित किया है? तो के-, केंद्र सरकार ने केरल के किस पक्षी अभ्यारण्य को मयूर अभ्यारण्य घोषित किया है? तो किस अभ्यारण्य को? चुल्लून आर, ठीक है, याद रखिएगा चुल्लून आर, यहाँ का नाम भी अजीब होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हाल ही में आपदा जोखिम प्रबंधन बीमा समाधान लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये देश का पहला ला-, राज्य कौन सा बन गया है? तो ये नागालैंड बन गया है। कौन सा? नागालैंड बन गया है।
अब यहाँ पर देखते हैं, कर्नाटक राज्य सरकार ने पश्चिमी घाटों सहित राज्य के घाट क्षेत्रों में अवैध रिसोर्ट, होम स्टे और सभी वन अतिक्रमणों को हटाने के लिए किस कार्यबल का गठन किया है? तो ये किस कार्यबल का गठन किया है? तो ये वन और पश्चिमी घाट अतिक्रमण निकासी कार्यबल का गठन किया है। सी वाला आपका आंसर सही होगा। ठीक है, 29 जुलाई को केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो ये पोर्टल याद रखिएगा कौन सा है, ये, ये ऐसे भी पूछ सकता है क्वेश्चन कि आइडियाज़ फॉर लाइफ, ठीक है, सॉरी आइडियाज़ फॉर लाइफ ये जो पोर्टल है किसने लॉन्च किया? तो केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री ने इस पोर्टल को लॉन्च किया, आइडियाज़ फॉर लाइफ। ठीक है, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, बी आंसर है, सही है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं 94 नंबर का, 23 अगस्त 2024 को भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई ने किस योजना के लिए दूरसंचार शुल्क आदेश का प्रारूप जारी किया है? ठीक है, तो ये किसके लिए, योजना और कार्यक्रम से जो क्वेश्चन बनते हैं उसका है। ठीक है, यहाँ पर आपको ये chronicle magazine पढ़ने का हो, एक ही में मतलब एक ही महीने में योजना भी दे देता है आपका, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, ये सब कुछ एक में कन्वर्ट कर, मतलब कंपाइल कर देता है। ठीक है, तो पर्यावरण वाणी योजना, ठीक है, दूरसंचार शुल्क आदेश प्रारूप जारी किया है तो पर्यावरण वाणी योजना में। ठीक है, किस योजना के लिए, पर्यावरण वाणी योजना। नेक्स्ट देखते हैं पंचानवे नंबर का क्वेश्चन क्या करा है, अगस्त 2024 में डाक विभाग ने छात्रों में डाक टिकट संग्रह के प्रति रुचि पैदा करने के लिए इस क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, कौन सी छात्रवृत्ति योजना शुरू की है? तो कौन सी छात्रवृत्ति योजना शुरू की है? दीनदयाल स्पर्श योजना शुरू की है। ठीक है, दीनदयाल स्पर्श योजना। नेक्स्ट देखते हैं 20 अगस्त 2024 को किसने नई दिल्ली में बिजली क्षेत्र की दक्षता, पारदर्शिता और प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए तीन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्रोम्प्ट, DRIPS और जल विद्युत DPR लॉन्च किया है? ठीक है, तो किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। कोई किसने याद किया? केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। तो ये भी याद रखेंगे, नए नए मंत्री बने हैं तो जो जो नए नए मंत्री बने हैं उनका याद रखेंगे, केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं 22 अगस्त 2024 को केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री राम मोहन नायडू ने आरसीएस उड़ान के तहत जारी दिशा निर्देश पर किस पर ध्यान आदित किया? अब देखिए इनको, इनका भी मंत्रालय याद रखिएगा, कौन है? राम मोहन नायडू। ठीक है, राम मोहन नायडू क्या है ये याद रखिएगा, ये केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री है। ठीक है, तो ये कौन सा है? सी प्लेन संचालन। ठीक है, याद रखिएगा किसके के तहत जारी दिशा ने किस पर ध्यान केंद्रित किया है? सी प्लेन संचालन पर। ठीक है, सब अपने अपने क्षेत्र में जो भी मंत्री बने हैं सब अपने अपने क्षेत्र में कुछ ना कुछ कर रहे हैं। 21 अगस्त 2024 को 24वें हस्तशिल्प निर्यात पुरस्कार कार्यक्रम का आयोजन किस संस्था ने किया है? तो किस संस्था ने किया है? हस्तशिल्प निर्यात संवर्धन परिषद ने किया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। 18 अगस्त 2024 को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने किस शहर में सौर ग्राम योजना की शुरुआत की है? बहुत इंपॉर्टेंट है, किस शहर में? तो ये सतारा में किया है। किसमें? सतारा में किया है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए 16 अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि और कल्याण मंत्री, कल्याण राज्य मंत्री ने किस पोर्टल का अनावरण किया है? तो किस पोर्टल का अनावरण किया है? कृषि निर्णय सहायता प्रणाली के डी एस एस पोर्टल का अनावरण किया है। किसका? के डी एस एस प्रणाली का अनावरण किया है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखते हैं 16 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पुणे मेट्रो परियोजना के किस हिस्से को मंजूरी दी है? तो किस हिस्से को मंजूरी दी है? तो पुणे मेट्रो चरण first P C M C Swargate line के विस्तार को। ठीक है, बी वाला आंसर सही हुआ। नेक्स्ट देखते हैं। 30 जुलाई 2024 को पूर्व सैनिक कल्याण विभाग ने इलेक्ट्रॉनिक सेवा ई स्वास्थ्य सहायता और किस पायलट परियोजना को शुरू किया है? तो किस पायलट परियोजना को शुरू किया है? तो ये याद रखेंगे टेली परामर्श सेवा। ठीक है, ई सेहत। ठीक है, तो टेली परामर्श ई सेहत कार्यक्रम शुरू किया है। और देखिए 30 जुलाई 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने 30 जुलाई को किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो राष्ट्रीय प्रशिक्षुता और प्रशिक्षण योजना 2.0। तो ये भी ऐसे भी क्वेश्चन बनता है कि कि राष्ट्रीय प्रशिक्षुता और प्रशिक्षण योजना 2.0 किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो किसके द्वारा? केंद्रीय शिक्षा मंत्री के द्वारा। ठीक है, सी वाला आंसर आपका हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं 104 नंबर का। 19 से 25 अगस्त 2024 को जॉर्डन के अम्मान में आयोजित अंडर 17 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय महिलाओं ने कितने अंकों के साथ पहला खिताब जीता? तो भारतीय महिलाओं ने कितने अंकों के साथ पहला खिताब जीता? ये 85 अंकों के साथ। कितना? 85 अंकों, एक सौ पचासी, एक सौ पचासी अंकों के साथ पहला खिताब जीता। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। 20 अगस्त 2024 को किसे आगामी पेरिस पैरालंपिक में भारतीय दल का सेफ डे मिशन नियुक्त नियुक्त किया गया? तो सेफ डे मिशन किसको? सत्य प्रकाश सांगवान को नियुक्त किया गया। किसको? सत्य प्रकाश सांगवान को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट देखते हैं। 22 अगस्त 2024 को स्विट्जरलैंड की लुसाने डायमंड लीग 2024 एथलेटिक्स प्रतियोगिता में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा को कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो नीरज चोपड़ा ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये दूसरा स्थान प्राप्त किया है डायमंड लीग में। ठीक है, याद रखेंगे दूसरा स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, 26 जुलाई 2024 से 11 अगस्त 2024 के मध्य ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये बताइए ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ पर किया गया? ठीक है, तो ये पेरिस ओलंपिक अभी चल ही रहा था। ठीक है, कब से कब किया गया? 26 जुलाई 2024 से 11 अगस्त 2024 के मध्य ओलंपिक पेरिस ओलंपिक खेल का आयोजन किया गया। ठीक है, दुर्भाग्य से हमारे यहाँ कोई सोना नहीं आ पाया, ठीक, कोई गोल्ड नहीं आ पाया। ठीक है, 7 अगस्त 2024 को भारतीय महिला राष्ट्रीय वॉलीबॉल टीम ने फाइनल में किस देश को हराकर चौथी कावा महिला वॉलीबॉल नेशंस लीग जीती? ठीक है, तो किसने? नेपाल ने, याद रखिएगा नेपाल ने। जैसे देखते हैं, 7 अगस्त 2024 को किस भारतीय महिला पहलवान को पेरिस ओलंपिक से अयोग्य घोषित किया गया? ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुर्खियों में था, न्यूज में था काफ़ी, तो ये इनका याद रखिएगा, विनेश फोगाट को। ठीक है, अब ये भी पूछ सकता है ये किस किससे संबंधित है? ये पहलवान है, महिला पहलवान है और ये विनेश फोगाट हैं, इनको पेरिस ओलंपिक से अयोग्य घोषित कर दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने किस कैरिबियाई देश के साथ खेल के क्षेत्र में असहयोग खेल के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बताइए किसके साथ? तो ये किस देश के साथ, मतलब किस कैरिबियाई देश के साथ। ठीक है, तो किस कैरिबियाई देश के साथ? सेंट किट्स एंड नेविस के साथ, याद रखेंगे सेंट किट्स एंड नेविस के साथ। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए वो थोड़ा सा नंबरिंग वो उल्टा हो गया होगा, देख लीजिएगा। ठीक है, 5 अगस्त 2024 को किसने पेरिस ओलंपिक बैडमिंटन पुरुष एकल पुरुष एकल फाइनल में थाईलैंड के कुन लाउत बिटेनडार्स को हराकर स्वर्ण पदक जीता? ठीक है, तो किसने जीता? तो किसने जीता था? ये डेनमार्क के विक्टर एक्सेल्सन ने। ठीक है, पेरिस पेरिस ओलंपिक में बैडमिंटन में पुरुष एकल फाइनल में थाईलैंड के कुन लाउत बिटिडारसान को हराकर। ठीक है, तो ये विक्टर एक्सेल्सन है। ठीक है, याद रखेंगे कौन है? Victor Axelsen. नेक्स्ट देखते हैं, किस भारतीय खिलाड़ी को 2024 के पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह के लिए भारत का ध्वजवाहक नामित किया गया? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो किसको, मतलब समापन समारोह के लिए मनु भाकर को, किसको? मनु भाकर को ध्वजवाहक नामित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, 30 जुलाई 2024 को किस प्रधानमंत्री निशान किस भारतीय निशानेबाज ने, ठीक है, तो 2024 को किस भारतीय निशानेबाज ने पेरिस 2024 ओलंपिक में 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम निशानेबाजी स्पर्धा में कांस्य पदक जीता, ठीक है। तो किसने जीता, ठीक है, तो इसने किसने जीता? मनु भाकर और सरबजीत सिंह ने जीता, ठीक है। किसने? मनु भाकर और सरबजीत ने, जिन्होंने मनु भाकर को ओलंपिक समारोह समापन समारोह में क्या मिला है? ध्वजवाहक उनको बनाया गया, ठीक है। क्या मतलब समापन समारोह में ध्वजवाहक मनु भाकर ही बनी थी, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, कौन समापन समारोह में ध्वजवाहक बना, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या करा है, 28 जुलाई 2024 को किस टीम ने महिला एशिया कप 2024 का फाइनल जीता, ठीक है। तो अट्ठाईस अट्ठाईस जुलाई 2024 किस टीम ने महिला एशिया कप 2024 का फाइनल जीता? तो ये श्रीलंका ने जीता, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। श्रीलंका ने जीता महिला एशिया कप 2024 का फाइनल। 28 जुलाई 2024 को महिला formula one Belgium grand prix का विजेता कौन घोषित किया गया? तो कौन घोषित किया गया? ये लुइस हैमिल्टन घोषित किया गया। क्या? Formula one Belgium grand prix का विजेता लुइस हैमिल्टन घोषित किए गए, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, जो आपका वहाँ पर MCQ के फॉर्म में इस बुक में दिया गया क्वेश्चन, उसको 100 क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं, ठीक है। चलते हैं उसको देखते हैं। ये देखते हैं ये क्वेश्चन कहाँ से, 29 जुलाई से 27 अगस्त, याद रखेंगे उनतीस जुलाई से 27 अगस्त 2024 के घटना सार घटना क्रम पर आधारित है ये, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर, ये आपके क्रोनिकल के पीछे 100 क्वेश्चन दिया रहता है। अब इसको आपको टेस्ट की तरह लेना है कि आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं, ठीक है। मैं क्यों कर रहा हूँ ये आप टेस्ट की तरह लीजिए, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन लगभग कुछ ही क्वेश्चन चेंज होंगे और वही सब है, ठीक है। तो ये आप टेस्ट की तरह लीजिए। 27 अगस्त 2024 को किसे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया था? अभी हमने क्या पढ़ा था, किसको नियुक्त किया गया? वीर श्रीनिवासन को नियुक्त किया गया, डी वाला ठीक है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं क्या क्वेश्चन कर रहा है। किस प्रसिद्ध खिलाड़ी की जयंती के उपलक्ष्य में भारत में प्रतिवर्ष 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष उनतीस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। किसकी मतलब जयंती पर? ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद्र के, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जयंती पर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 27 अगस्त 2024 को उत्तर रेलवे द्वारा जारी एक आदेश के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर गुरु गोरखनाथ धाम कर दिया गया है? तो कौन सा स्टेशन है? तो वो जायस स्टेशन है, ठीक है। जायस स्टेशन का नाम बदलकर गुरु गोरखनाथ धाम कर दिया गया है। चार नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है, 26 अगस्त 2024 को भारत और सिंगापुर के मंत्रियों की दूसरी गोलमेज बैठक कहाँ आयोजित की गई? देखिए अभी वहाँ भी पढ़े हैं, यहाँ भी पढ़े हैं, तो कहाँ पर? सिंगापुर में। मैं इसीलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको बार बार पढ़ें, आपको याद हो जाए, ठीक है। अब देखते हैं, अगर आप जि, जिनको पसंद आ रहा होगा प्लीज़ शेयर कर दिया करिए अपने कोई भी आप ग्रुप अगर बनाए हो, ठीक है, स्टडी से रिलेटेड, वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कर दिया करिए, ठीक है।
26 अगस्त 2024 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले बनाने की घोषणा की? तो कितने? पाँच नए जिले बनाने की घोषणा की। ठीक है, देखिए वही सब क्वेश्चन आ रहा है। ठीक है, आपका रिवीजन होगा। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस महामारी को रोकने के लिए विश्व भर में छः महीने का कार्यनीतिक बचाव योजना शुरू किया है? तो किस? मंकी पॉक्स को। ठीक है, मंकी पॉक्स याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, 25 अगस्त 2024 को लेबनान के पूर्व प्रधानमंत्री सलीम होस का निधन कितने वर्ष की आयु में हो गया है? वहाँ पर ऑप्शन में सलीम होस दिया था, यहाँ पर पूछ रहा है कितने वर्ष की आयु में हो गया है, तो चौरान वर्ष की आयु में हो गया है। भारत श्रीलंका संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति मित्र शक्ति का दसवां संस्करण किसके साथ होता है? भारत और श्रीलंका के साथ। कौन सा अभ्यास होता है? मित्र शक्ति होता है। कितना होता है? दसवां संस्करण होता है। 25 अगस्त 2024 को संपन्न हुआ। कहाँ पर आयोजित किया गया? ठीक है, ये कहाँ पर आयोजित किया गया? तो army training school Maduru Oya Sri Lanka में आयोजित किया गया, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, अब चलते हैं यहाँ पर देखते हैं 24 अगस्त 2024 को किस संगठन ने भारत का पहला पुनः प्रयोज्य हाइब्रिड रॉकेट रूहामी वन को विकसित किया? रूहामी वन को किसने विकसित किया है? ठीक है, तो किसने विकसित किया है? इसरो ने विकसित किया है। ठीक है, 23 अगस्त 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने पहले राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के अवसर पर वर्चुअल रूप से कौन सी पत्रिका जारी किया है? तो वर्चुअल रूप से कौन सी पत्रिका जारी किया है? तो ये सपनों की उड़ान। ठीक, कौन सी? सपनों की उड़ान, अभी हमने पढ़ा था सपनों की उड़ान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 से 22 अगस्त 2024 के मध्य किस देश की आधिकारिक यात्रा की और इस दौरान दोनों देशों में द्विपक्षीय संबंधों की रणनीतिक साझेदारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप स्तर तक बढ़ने का निर्णय लिया गया है? तो कौन से ऐसा कौन सा ऐसा देश है? तो ये पोलैंड है। किसका? पोलैंड देश है। 23 अगस्त 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रथम राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के समारोह में अपने संबोधन के दौरान कब तक भविष्य में अंतरिक्ष मिशनों को मलबा मुक्त बनाने के लिए लक्ष्य को निर्धारित करने हेतु इसरो की सराहना की है? तो ये इसरो का लक्ष्य कब तक है? 2030 तक। कब तक है? 2030 तक। ठीक है, 23 अगस्त 2024 को भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड सेबी ने उद्योगपति अनिल अंबानी और रिलायंस होम फाइनेंस के पूर्व अधिकारियों सहित 24 लोगों पर धन के हेरफेर के आरोप में कितने वर्ष के लिए प्रतिभूत बाजार तक पहुंच से प्रतिबंधित कर दिया है? कितने वर्ष तक ये प्रतिबंधित कर दिया है? पाँच वर्षों तक। कितना? पाँच वर्षों तक। अगस्त 2024 में डाक विभाग ने छात्रों में डाक टिकट संग्रह के प्रति रुचि पैदा करने के और इस क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, चौदह नंबर का याद रखेंगे, आ सकता है पेपर में। तो दीनदयाल स्पर्श योजना। ठीक है, लोगों में किसने डाक टिका, टिकट के संग्रह मतलब उनके इकट्ठा करने के, रुचि पैदा करने के लिए, ठीक है, याद रखेंगे दीनदयाल स्पर्श योजना के तहत। तेईस अगस्त 2024 को देश भर में मनाए गए पहले राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस का विषय क्या था? अब कब मनाया गया, ये भी सबसे ज़्यादा तो यही इम्पोर्टेंट है कि कब मनाया गया और कौन कौन था, पहला था। तेईस अगस्त 2024 को ये मनाया गया। इसका विषय क्या था? चंद्रमा का स्पर्श करते हुए जीवन के प्रति सजग होना, भारत की अंतरिक्ष गाथा, यही है, ठीक है। एक बार फिर मैं पढ़ दे रहा हूँ, चंद्रमा का स्पर्श करते हुए जीवन के प्रति सजग होना, भारत की अंतरिक्ष गाथा। अब देखिए पीएम गतिशक्ति पहल, याद रखिएगा पीएम गतिशक्ति इनिशिएटिव के तहत नेटवर्क प्लानिंग समूह की सत्तरवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो सत्तरवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? ये नई दिल्ली में आयोजित की गई। कहाँ पर? नई दिल्ली में आयोजित की गई। भारत द्वारा विश्व ऑडियो विजुअल का मनोरंजन शिखर सम्मेलन का आयोजन 2020 से दो, वो सॉरी आयोजन 20 से 24 नवंबर 2024 के मध्य कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये गोवा में आयोजित किया गया। विश्व भारत द्वारा विश्व ऑडियो विजुअल मनोरंजन शिखर सम्मेलन, ठीक है। तेईस अगस्त 2024 को स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने एमबीबीएस डॉक्टरों के पंजीकरण के लिए नई दिल्ली में किस पोर्टल का लोकार्पण किया? ठीक है, तो किस पोर्टल का लोकार्पण किया, किसने किया? जेपी नड्डा ने। अभी हमने ये क्वेश्चन आगे पढ़ाया था। राष्ट्रीय चिकित्सा राष्ट्रीय रजिस्टर पोर्टल का शुभारंभ किया, लोकार्पण किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 22 अगस्त 2024 को किस प्रसिद्ध जैव रासायनिक को पहला विज्ञान रत्न पुरस्कार से रत्न पुरस्कार प्रदान किया? तो किसको? डॉक्टर गोविंद राजन पद्मनाभन को, ठीक है। 21 अगस्त 2024 को multi specialist specialist sports brand Decathlon ने अगले पाँच वर्ष में भारत में कितने रुपए निवेश की घोषणा की है? ये देखिए नया क्वेश्चन है, ठीक है। तो कितना? ये 10 करोड़ यूरो, ठीक है। अब देखते हैं, ये 20 हो गया, हाँ। 21 अगस्त 2024 को भारतीय प्रशासनिक सेवा के किस वरिष्ठ अधिकारी ने वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईआईटी के सचिव का पदभार ग्रहण किया है? ठीक है, तो ये किसने ग्रहण किया है? तो ये किसने? अमरदीप सिंह भाटिया ने। 21 अगस्त 2024 को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने 19वें भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई भारत अफ्रीका व्यापार सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया है? ठीक है, तो ये कहाँ पर किया है? तो ये नई दिल्ली में किया है। 20 अगस्त 2024 को किससे आगामी पेरिस ओलंपिक में भारतीय दल का सेफ डे मिशन नियुक्त किया गया है? तेईस नंबर का, तो किसे सेफ डे मिशन नियुक्त किया गया है? सत्यप्रकाश सांगवान को नियुक्त किया गया है। अब देखते हैं यहाँ पर क्या क्वेश्चन कर रहा है।
यहाँ पर कह रहा है 20 अगस्त 2024 को भारत और जापान के बीच टू प्लस टू मंत्रिस्तरीय वार्ता, two plus two ministerial dialogue का आयोजित कहाँ पर किया गया? इसका आयोजन कहाँ किया गया? 24 नंबर का क्वेश्चन बताइए। तो ये नई दिल्ली में किया गया, ठीक है। 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 तक आयोजित होने वाले पैरा ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह के लिए भारतीय ध्वजवाहक के रूप में किसे नामित किया गया? तो भारतीय ध्वजवाहक के रूप में किसे नामित किया गया? सुमित अंतिल और भाग्यश्री जाधवान को, ठीक है। उद्घाटन समारोह में समापन समारोह, वो जो अगर पेरिस ओलंपिक का समापन समारोह पूछे तो मनु भाकर वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मैं पैरा ओलंपिक की बात कर रहा है, ठीक है। तो सुमित अंतिल और भाग्यश्री जाधव। 20 अगस्त 2024 को भारत ने किस देश के साथ श्रम, रोजगार, आयुर्वेद, परंपरागत औषधि, डिजिटल प्रौद्योगिकी, संस्कृत, पर्यटन, युवा खेल के के क्षेत्रों में समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? किसके साथ? मलेशिया के साथ। क्या याद रखेंगे किसके साथ? मलेशिया के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। 20 अगस्त 2024 को चिकित्सा पेशेवर की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या स्थापित किया है? तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या स्थापित किया है? एक राष्ट्रीय टास्क फोर्स स्थापित किया है। कितना? एक राष्ट्रीय टास्क फोर्स स्थापित किया गया है। 19 अगस्त 2024 को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण तथा रसायन और उर्वरक मंत्री जेपी नड्डा ने प्रथम नीति निर्माता फोरम का उद्घाटन कहाँ किया है? तो प्रथम नीति निर्मा प्रथम नीति निर्माता फोरम का उद्घाटन कहाँ पे किया है? 28 नंबर का, तो ये कहाँ किया है? नई दिल्ली में किया है, ठीक है। 19 अगस्त 2024 को भारत सरकार ने के श्रम और रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत कर्मचारी राज्य बीमा निगम ईएसआईसी के महानिदेशक का पदभार किसके किसने ग्रहण किया है? तो किसने ग्रहण किया है? तो ये अशोक कुमार सिंह ने ग्रहण किया है। किसने? अशोक कुमार सिंह ने ग्रहण किया है, ठीक है। 19 अगस्त 2024 को विदेश मंत्री एस जयशंकर द्वारा नेपाल की विदेश मंत्री आरजू राणा देउबा के साथ व्यापक वार्ता के बाद नेपाल द्वारा भारत को कितने मेगावाट बिजली निर्यात करने की घोषणा की गई है? तो भारत को कितने मेगावाट बिजली निर्यात करने की घोषणा की गई है? ये 1000 मेगावाट। कितना? 1000 मेगावाट निर्यात करने की घोषणा की गई है, ठीक है। 31 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कौन सा एयरपोर्ट भारत का पहला ऐसा एयरपोर्ट बना है जिसने airport council international airport carbon accreditation कार्यक्रम के तहत जीरो कार्बन का दर्जा हासिल किया? बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किसने? इंदिरा गांधी शायद ही है, ठीक है। हाँ, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ही है, ठीक है। 18 अगस्त 2024 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तटरक्षक बल के नए समुद्री बचाव का सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? ठीक, 32 का कहाँ किया बताइए?
तो ये चेन्नई में किया, ठीक है। कहाँ पर? चेन्नई में किया। 18 अगस्त 2024 को पूर्व भारतीय सेना के प्रमुख जनरल सुंदरराजन पद्मनाभन का निधन कहाँ हो गया? तो ये कहाँ पर हो गया इनका निधन? चेन्नई में हो गया। 18 अगस्त को हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सरकारी स्कूलों में बच्चों को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए किस योजना की शुरुआत की है? ठीक है, तो किस योजना की शुरुआत की है? 34 का ये मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना की, कौन से? मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना की शुरुआत की है। पैंतीस नंबर का अट्ठारह अगस्त 2024 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन अधिनियम के तहत एक सौ अट्ठासी शरणार्थियों को कहाँ नागरिकता प्रदान की है? तो ये अहमदाबाद में प्रदान की है। कहाँ पर? अहमदाबाद में एक सौ अट्ठासी, वहाँ ऑप्शन में कहाँ क्या दिया था? एक सौ अट्ठासी, यहाँ अहमदाबाद दिया है। तो कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। सोलह से अट्ठारह अगस्त दो हज़ार चौबीस के मध्य अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का दसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो कहाँ पर? शिमला के गेयटी थिएटर में आयोजित किया गया। सोलह अगस्त 2024 को थाईलैंड की संसद ने किसे नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? पैतोंगतार्न सिनावात्रा को, ठीक है, सबसे युवा हैं, ठीक है। सोलह अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री राज्य मंत्री किसने किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? इंपॉर्टेंट है, बताइए किस पोर्टल का? कृषि निर्णय सहायता प्रणाली के डी एस पोर्टल का शुभारंभ किया है, ठीक है। आप देख रहे होंगे आपको लगभग सभी क्वेश्चन याद आ, मतलब रिवीजन हो रहा होगा, ठीक है। सत्रहवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान ओलंपियाड आठ से सोलह अगस्त 2024 को कहाँ पर आयोजित किया गया? थर्टी नाइन, तो ये कहाँ पर? बीजिंग चीन में आयोजित किया गया, ठीक है। आपका फोर्टी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तो फोर्टी नंबर का क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि सोलह अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पुणे मेट्रो परियोजना के किस हिस्से को मंजूरी दी है? तो पुणे मेट्रो चरण फर्स्ट पीसीएमसी स्वारगेट लाइन के विस्तार को, ठीक है। अब देखिए पंद्रह अगस्त 2024 को लाल किले पर अपने स्वतंत्रता दिवस के दिवस के भाषण के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस प्राचीन संस्था की भावना को पुनर्जीवित करने की कोशिश की? तो ये लाल किले पर अपने स्वतंत्र दिवस के भाषण के तो प्रधानमंत्री ने पुनर्जीवित करने की घोषणा की है, ठीक है। तो बताइए, तो ये नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। तो कौन सा? नालंदा विश्वविद्यालय। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने 14 अगस्त 2024 को अगले केंद्रीय गृह सचिव के रूप में किसे नियुक्त करने को मंजूरी दी गई है? 42, ठीक है। तो ये गोविंद मोहन को, ठीक है, गोविंद मोहन को मंजूरी दी गई है, ठीक है। तेरह अगस्त 2024 को डीआरडीओ ने स्वदेशी रूप से विकसित किस ग्लाइड बम का पहला उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक किया है? 43।
तो ये गौरव का, ठीक है, किसका? गौरव का। तेरह अगस्त 2024 को डीआरडीओ ने स्वदेशी रूप से विकसित किस ग्लाइड बम का पहला उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक किया है? तो गौरव का, ठीक है, याद रखेंगे किसका? गौरव का। 43 का सी। हर घर तिरंगा अभियान का तीसरा संस्करण कब से कब शुरू किया गया? तो 9 से 15 अगस्त, ठीक है, 9 से 15 अगस्त हर घर तिरंगा स्टार्ट था, ठीक है, ये तीसरा संस्करण था, ये भी याद रखेंगे। आठ अगस्त 2024 को बोइंग के अध्यक्ष और सीईओ का पदभार किसने ग्रहण किया? तो बोइंग के अध्यक्ष और सीईओ का पदभार किसने? रॉबर्ट केली ने ग्रहण किया। किसने? रॉबर्ट केली ने ग्रहण किया। सात अगस्त 2024 को भारतीय महिला राष्ट्रीय वॉलीबॉल टीम ने चौबीस दो हज़ार चौबीस की कावा महिला वॉलीबॉल नेशंस लीग में किस टीम को हराया? ठीक है, तो किस टीम को हराया? तो ये नेपाल की टीम को। किस नेशन लीग में किस टीम को हराया? तो नेपाल की टीम को, ठीक है। हाल ही में भारतीय सेना के ने किस क्षेत्र में पर्वत प्रहार सैन्य अभ्यास किया? पर्वत प्रहार कहाँ पर किया? लद्दाख में किया, ठीक है। कहाँ पर? लद्दाख में पर्वत प्रहार सेना का अभ्यास किया गया। अब यहाँ पर देखिए, सात अगस्त 2024 को किस राज्य ने देश के पहले चावल एटीएम का परीक्षण किया? तो ये उड़ीसा ने पहले चावल एटीएम का परीक्षण किया। पाँच से सात अगस्त 2024 के मध्य गतिशक्ति विश्वविद्यालय ने एयरबस के सहयोग से किस क्षेत्र में प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया? तो किस क्षेत्र में प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया? 49 क्वेश्चन, तो ये विमानन के क्षेत्र में, ठीक है। सात अगस्त 2024 को किस भारतीय पहलवान को पेरिस ओलंपिक से अयोग्य घोषित कर दिया गया? तो किस पहलवान को? तो ये किसको किया गया? विनेश फोगाट को, ठीक है। किसका? विनेश फोगाट को किया गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। 6 अगस्त 2024 को कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने हाल ही में किसे एसबीआई का चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया? किसे एसबीआई के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया? तो ये चल्ला श्रीनिवासन शेट्टी को नियुक्त किया है, निवासुलू शेट्टी को। हाल ही में भारत और सेंट किट्स एंड नेविस के बीच किस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए? ठीक है, 52 खेल के क्षेत्र में, ठीक है। 6 अगस्त 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कैंपियन ऑफ द ऑर्डर से सम्मानित किया गया? तो फिजी है इसका आंसर, ठीक है। 6 अगस्त 2024 को किस राज्य के सुलूर एयरबस पर तरंग शक्ति 2024 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अभ्यास शुरू किया गया था? अभी हमने बताया था सुलूर, याद रखिएगा कहाँ पे है सुलूर एयरबस। तो सुलूर एयरबस कहाँ पर है? तो ये है आपका तमिलनाडु में, याद रखेंगे तमिलनाडु में। पचपन नंबर का देखते हैं। पाँच अगस्त 2024 को किस मंत्रालय ने पहली बार जीवित मानव अंगों को परिवहन के लिए दिशा निर्देश जारी किया है? तो किसने?
स्वास्थ्य और परिवहन कल्याण मंत्रालय, परिवार कल्याण मंत्रालय, किसने? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पहली बार जीवित मानव अंगों के परिवहन पर दिशा निर्देश जारी किया है। पाँच अगस्त 2024 को किस देश की प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया? तो ये बांग्लादेश की प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया। छः से आठ अगस्त 2024 के मध्य भारत द्वारा किस शहर में प्रथम बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? प्रथम बिम्स्टेक है शिखर सम्मेलन, ठीक है, ये कहाँ पर आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, पाँच अगस्त 2024 को राष्ट्रीय महिला आयोग ने डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किस फाउंडेशन के सहयोग से किया? तो किस फाउंडेशन के सहयोग से किया? सा, साइबर पीस फाउंडेशन के सहयोग से किया। पाँच अगस्त 2024 को भारत सरकार ने किन देशों के नागरिकों के लिए आगमन वीज़ा की, ठीक है, वीज़ा ऑन अराइवल की घोषणा की? तो ये किस देश के, ठीक है, तो ये जापान, दक्षिण कोरिया, संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। चंद्रमा पर दक्षिणी ध्रुव पर एक क्रेटर का नाम माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली किस देश की पहली महिला पासांग लहामू के शेरपा के नाम पर लहामू रखा गया? तो वो कहाँ की माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली थी, ठीक, पहले थी, तो ये कहाँ की थी? सिक्सटी नंबर का, तो ये ये नेपाल की थी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने अब तक सबसे कम उम्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट पर आईसीसी ने अब तक के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ठीक है, तो अब तक सबसे कम उम्र के अध्यक्ष के रूप में जय शाह को चुना गया है। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए भारतीय टीम का कप्तान कौन है? तो भारतीय टीम का कप्तान कौन है? सिक्सटी टू का हरमनप्रीत कौर, ठीक है, तो भारतीय टीम के ये कप्तान है हरमनप्रीत कौर, ठीक है, आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए, ठीक है, ये याद रखेंगे। प्रतिवर्ष एक लाख रुपए से अधिक कमाने वाली जिन महिलाओं को प्रधानमंत्री द्वारा सम्मानित किया गया उन्हें कौन सी उपाधि दी गई? प्रतिवर्ष एक लाख रुपए से अधिक, ठीक है, तो वो कमाने वाली, तो ये कौन सी महिलाएं हैं? तो याद रखिएगा लखपत दीदियाँ, ठीक है, लखपत दीदियाँ बहुत ही प्रचलित योजना है सरकार की, ठीक है, तो लखपत दीदियाँ तिरसठ का बी। किस राज्य सरकार ने पश्चिमी घाटों सहित राज्य के संपूर्ण घाट क्षेत्रों में वन अतिक्रमणों को हटाने के लिए वन और पश्चिमी घाट अतिक्रमण निकासी कार्यबल का गठन किया है? तो ये किसने किया है? तो ये कर्नाटक सरकार ने। अभी केरल में जो बाढ़ आया था, ठीक है, उसी को देखते हुए, मतलब केरल, केरल में बहुत भयानक अभी भूस्खलन हुआ था, तो उसी को देखते हुए कर्नाटक सरकार थोड़ा सतर्क हो गई है कि हमारे यहाँ ऐसी घटना ना हो पाए, तो कर्नाटक सरकार ने ऐसा किया है। तीन अगस्त 2024 को जनपद स्थित हथकरघा हाट में दसवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के उपलक्ष्य में एक पखवाड़े तक चलने वाली किस प्रदर्शनी की शुरुआत हुई? तो ये विरासत प्रदर्शनी की शुरुआत हुई। किसकी? विरासत प्रदर्शनी की। केंद्र सरकार ने केरल के किस पक्षी अभ्यारण्य को मयूर अभ्यारण्य घोषित किया है? तो किस केरल के किस पक्षी अभ्यारण्य को? ठीक है, तो मयूर किसको? मयूर अभ्यारण्य घोषित किया गया है। सिक्सटी सिक्स का बताएंगे, ठीक है, तो सिक्सटी से चुन्ना चुल्लू नुआर, ठीक है, तो क्या है चुल्लू नुआर। अब यहाँ पर देखते हैं पाँच अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कृषि आय बढ़ाने के लिए अगले पाँच वर्षों में एक हज़ार निर्यातोन्मुख बागवानी क्लस्टर स्थापित करने के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा की गई है? तो अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए, ठीक है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कालीकट ने हाल ही में किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया है? तो कालीकट ने निहालिका लॉन्च किया है। क्या? निहालिका। चार अगस्त 2024 को पेरिस ओलंपिक में सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए भारतीय हॉकी टीम ने किस टीम को हराया था? तो पेरिस ओलंपिक में सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए भारतीय हॉकी टीम ने किस टीम को हराया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो किसको हराया था? तो ये ग्रेट ब्रिटेन को हराया था। किसको? ग्रेट ब्रिटेन को हराया था, ठीक है। सत्तर नंबर का दो अगस्त 2024 को आठ राष्ट्रीय हाई स्पीड कॉरिडोर परियोजना के विकास को मंजूरी देने वाली आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति की अध्यक्षता किसने की? ठीक है, तो ये किसने की? तो नरेंद्र मोदी ने की, ठीक है। किस भारतीय खिलाड़ी को 2024 पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह के लिए भारत का ध्वज वाहक नामित किया गया? ठीक है, तो किसको नामित? मनु भाकर को नामित। समापन समारोह है ना, तो ये मनु भाकर को नामित किया गया। अभी कितनी बार हमने बताया। वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत सरकार के सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह के लिए में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो कितने परसेंट की वृद्धि हुई? तो ये 24 परसेंट की वृद्धि हुई है। कितना? 24 परसेंट। ओलंपिक के लिए भारत के सबसे कम उम्र के पदक विजेता कौन है? तो ओलंपिक के लिए सबसे कम उम्र के अमन सहरावत है, ठीक है, अमन सहरावत। पेरिस पेरिस ओलंपिक 2024 के भारत की पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता और स्पेन पर दो एक की जीत में दोनों गोले किसने दागे? ठीक है, तो दोनों गोले किसने दागे? ये कांस्य जीता और हरमनप्रीत ने, हरमनप्रीत सिंह ने, ठीक है, कौर नहीं, वो क्रिकेट की है, ये हरमनप्रीत सिंह। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि हाँ ये हरमनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है, तो वहाँ क्रिकेट ऑप्शन दिया रहेगा, तो आप क्रिकेट मत लगाइएगा। हरमनप्रीत कौर वो क्रिकेट से है, यहाँ सिंह अगर लगा रहेगा तो ये हॉकी से है, ठीक है। तो कैसे भी क्वेश्चन वहाँ से आपको घुमा के दे सकता है, काफ़ी बच्चे यही क्रिकेट ही लगा के चले आएंगे, देखेंगे उनको पता है कि इस ये हरमनप्रीत सिंह हॉकी से है, लेकिन वो सिर्फ जल्दबाजी में देखेंगे, अच्छा हरमनप्रीत ये क्रिकेट तुरंत वहाँ लगाएंगे, गोला करेंगे, इसके बाद जब घर आएंगे मिलाएंगे, अच्छा गलत हो गया, ठीक है, तो वो फिर चांस होना मतलब फिर फिर पछताना पड़ता है, ठीक है, कि आपको आता हुआ भी क्वेश्चन आपका गलत हो गया। तो दो चीज़ें याद रखेंगे। सहकारी बैंकों को वित्त वर्ष 2025 से एनपीए प्रावधानों के संबंध में क्या करना चाहिए? ठीक है, सेवेंटी फाइव, तो ये पीएल खाते के प्रभार, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, 30 जुलाई 2024 को परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड ने कहां पर भारत के पहले स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर स्थापित करने की अनुमति दी? कलपक्कम में। 30 जुलाई को केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने किस पोर्टल का शुभारंभ किया? तो किस पोर्टल का शुभारंभ किया? तो ये राष्ट्रीय प्रशिक्षुता और प्रशिक्षण योजना 2.0, ऐसा पूछेगा, राष्ट्रीय प्रशिक्षुता और प्रशिक्षण योजना 2.0 किस मंत्रालय ने लॉन्च किया? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने, ठीक है। और किसने लॉन्च किया? केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने। 30 जुलाई 2024 को किस राज्य सरकार ने सभी स्कूलों में राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया है? तो सभी स्कूलों में राष्ट्रगान हिमाचल प्रदेश ने अनिवार्य कर दिया है, ठीक है। सेबी के नए प्रस्ताव का उद्देश्य मानकीकृत करना है। सेबी के नए प्रस्ताव का उद्देश्य क्या मानकीकृत करना है? तो क्या ये बोनस शेयर समय सीमा, ठीक है, क्या बोनस समय सीमा। एन I R F 2024 की मेडिकल श्रेणी में कौन सा संस्थान प्रथम स्थान पर रहा है? तो ये कौन सा संस्थान 80 नंबर का, कौन सा संस्थान प्रथम श्रेणी प्रथम स्तर पर रहा है? तो एम्स नई दिल्ली, ठीक है, एम्स दिल्ली, ठीक है, प्रथम श्रेणी पर रहा है। एन I R F 2024 medical श्रेणी में कौन सा संस्थान? एम्स दिल्ली। 29 जुलाई 2024 को केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु मंत्री पर, जलवायु परिवर्तन मंत्री ने किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? 81 किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो आइडियाज़ फॉर लाइफ, ये भी पूछेगा आइडियाज़ फॉर लाइफ किस मंत्रालय की यह पोर्टल है? तो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु मंत्रालय का ये पोर्टल है। 28 जुलाई 2024 को विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो किस देश में? जापान में। 28 जुलाई 2024 को विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का, अच्छा ये दोनों ही क्वेश्चन है। 28 जुलाई तो विदेश मंत्री ने डॉक्टर एस जयशंकर किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का, और ये तो अच्छा दोनों ही को यही क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैगजीन में थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है प्रिंटिंग में, ठीक है। तो किस देश के, किस अन्य राज्य ने पहले मासिक धर्म अवकाश नीति लागू की? तो किस अन्य राज्य ने पहले मासिक धर्म अवकाश नीति लागू की? 84। तो ये किसने लागू किया? तो ये केरल और बिहार ने, ठीक है। तो याद रखिएगा केरल और बिहार ने मासिक धर्म अवकाश नीति लागू की। तीसरे चरण के परीक्षण से गुजर रहे डेंगू के टीके का नाम क्या है? तो डेंगू के टीके का नाम क्या है? तो इसका टीके का नाम डेंगू आल है, डेंगी आल, ठीक है। किसका नाम है? डेंगी आल। अगस्त 2024 में नीरज चोपड़ा ने पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा दूसरे स्थान पर रहते हुए अपना सीजन का सर्वश्रेष्ठ नवासी दशमलव चार नौ मीटर थ्रो कहाँ हासिल किया? तो ये कहाँ पर हासिल किया? तो ये लेजेंड डायमंड लीग में, ठीक है, तो डायमंड लीग में।
अब देखिए अगस्त 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन देशों की यात्रा की? तो अगस्त 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश की यात्रा की थी? ये किसकी? पोलैंड और यूक्रेन की यात्रा की। किसकी? पोलैंड और यूक्रेन की यात्रा की, ठीक है। पहले पोलैंड गए थे, इसके बाद यूक्रेन गए थे मोदी जी, ठीक है, ये याद रखेंगे। किस मलयालम फिल्म ने सत्रहवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता? ठीक है, तो कौन सा है? तो कौन सा है ये मूवी? अट्टम है, याद रखेंगे अट्टम है। बोइंग अंतरिक्ष यान में खराबी के कारण I S S पर फंसे कौन से अंतरिक्ष यात्री फरवरी 2025 में स्पेसएक्स के साथ पृथ्वी पर लौटने वाले हैं? ठीक है, वो कौन से? ये सुर्खियों में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, important very very most important लगाइएगा, क्योंकि आए दिन ये सुर्खियों में रहता है, जब तक नहीं आ जाएंगे तब तक ये सुर्खियों में। तो सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर, इनको तो इनके बारे में पता होगा, इनका नाम याद रखिएगा, इनका तो आप पता होगा, इनको मत याद करिए क्योंकि इनका नाम आपको बचपन से ही पता है, सुनीता विलियम, ठीक है। बेरी विलमोर याद रखिएगा, बैरी बैरी विलमोर, ठीक है। मैं हमेशा वही याद करवाने की कोशिश करता हूँ जो आपको ना याद रहे, ठीक है, जो याद रहे उसको याद करने का क्या फ़ायदा है, ठीक है। अब देखिए किस देश ने अंडर सेवनटीन विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में महिला कुश्ती में पहला टीम खिताब जीता? ठीक है, तो ये जब भारत ने, ठीक है। एनएमसी टास्क फोर्स रिपो, रिपोर्ट द्वारा रेजिडेंट डॉक्टरों के लिए अनुशंसित अधिकतम साप्ताहिक कार्य घंटे क्या है? इक्यानवे। तो ये क्या है? ये बी, ठीक है, आपको याद है चौहत्तर घंटे, कितना? चौहत्तर घंटे याद रखेंगे, ठीक है। प्लीज़ जो लोग नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आपका जो आई दृष्टि है, मैं इतना क्वेश्चन उसमें करवा दूंगा, मैं कम से कम आई दृष्टि में बिलीव आप नहीं करेंगे, मैं 2000 प्लस क्वेश्चन उसमें करवाने वाला हूँ, ठीक है, 2000 प्लस क्वेश्चन, और वही सब क्वेश्चन टेलीग्राम पर क्विज में दूंगा, वहाँ पे करेंगे, आपको पूरी तरह से रट जाएगा, ठीक है। किस प्रकार के, और आप देखेंगे घटना सार का जो हमने क्विज दिया था पूरे यूट्यूब पर वैसा कोई नहीं देता, ठीक है। कोई भी जो मेरा कोर्स आता है सब एक नया इनिशिएटिव के साथ आता, मतलब आप सोचेंगे मतलब उस टाइप का कोर्स कोई देता भी नहीं है जो जिस जिस तरह से कोर्स मैं प्रोवाइड करता हूँ, चाहे हैंड रिटन नोट्स वाला देखेंगे कोर्स कोई नहीं उस उस समय देता, उस टाइप का देता कि घटना चक्र का हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड कर देता है, शॉर्ट नोट्स रिवीजन करने के लिए कोई नहीं प्रोवाइड करता, घटना सार MCQ नहीं कोई प्रोवाइड करता, ठीक है। तो वो सब मैं सब कुछ प्रोवाइड करता हूँ जो लोग और नहीं देते हैं, ठीक है। किस प्रकार के क्षुद्र ग्रह की पहचान चिक्सुलुब प्रभावक के रूप में की गई है?
किस प्रकार के क्षुद्रग्रह की पहचान चिक्स सुलभ प्रभावक के रूप में की गई है? 92 तो ये सी प्रकार कार्बन क्षुद्रग्रह, ठीक है। गौरव ग्लाइड बम का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो इसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो सटीक हमला, ठीक है। गौरव ग्लाइड बम का प्राथमिक उद्देश्य सटीक हमला है। भारतीय वायुसेना की नई योजना के अनुसार तरंग शक्ति वायु अभ्यास कितनी बार आयोजित किया जाएगा? तो ये देखिए तरंग शक्ति जो अभ्यास है बहुत ही बड़ा अभ्यास होता है, ठीक है। तो ये नई योजना के तहत तरंग शक्ति का वायु अभ्यास कितनी बार आयोजित किया जाएगा? तो कितनी बार आयोजित किया जाएगा? वार्षिकी होता है, ठीक है, याद रखिएगा, मतलब साल में एक बार, ठीक है, वार्षिकी होता है। इन स्पेस की हालिया घोषणा का उद्देश्य भारत क्या स्थापित करना है, ठीक है। तो क्या स्थापित करना है? जीएसओ उपग्रह स्थापित करना है। नागालैंड द्वारा हस्ताक्षरित पैरामीट्रिक बीमा समाधान का उद्देश्य क्या है? 96 तो ये क्या है? आपदा जोखिम प्रबंधन। नागालैंड द्वारा हस्तांतरित पैरामेट्रिक बीमा समाधान का जो आपदा आती है उसमें बीमा करवाया गया नागालैंड, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब यहाँ पर देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के आगामी भारत अमेरिका मिशन के लिए अंतरिक्ष यात्री के रूप में किसे चुना गया है? तो 97 किसे चुना गया है? ये विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला को चुना गया है। किसको? विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला। जुलाई 2024 में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस लेन देन दो बीस दशमलव छः चार लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया। यूपीआई किसके द्वारा विकसित किया गया? ठीक है, तो ये किसके द्वारा विकसित? 98 तो ये भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई द्वारा विकसित किया गया, ठीक है। अब देखिए भारत के किन प्रतियोगियों ने चौवनवें राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय भौतिकी ओलंपियाड 2024 में स्वर्ण पदक जीते? तो कितने? सी रिदम कोडिया और वेद लाहौटी, ठीक है। तो भारत के किन प्रतिभागियों ने चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय भौतिकी ओलंपियाड 2024 में स्वर्ण पदक जीते? रिदम कोडिया और वेद लाहौटी, ठीक है, इनका नाम याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं उनतीस जुलाई 2024 को तीसरे कार्यकाल के लिए वेनेजुएला के राष्ट्रपति का चुनाव किस का विजेता किसे घोषित किया गया? तो किसको? निकोलस मादुरो को घोषित किया गया। अब देखिए ये आंसर है, किसी में भी डाउट होगा आप यहाँ पर देख लीजिएगा, सब कुछ आपको सही बताया गया है, ठीक है, ये आंसर है, ठीक है। तो पॉज करके यहाँ पर देखें। चलते हैं, आज के लिए बस इतना ही। आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में। आपका घट आई दृष्टि आने वाला है, उसको मैं करवाने वाला हूँ, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।